नमस्कार, शर्मिलास किचन में आपका स्वागत है, आज मैं आपको बताऊंगे बहुत ही लोगप्रेवेंजन उपमा की विधी, तो देखिए उसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए, हमें चाहिए एक कप सूजी, यानि एक बोल सूजी, और ये है एक छोटा आलू कटा हुआ, ये एक प्याज, इस साइस का, मैंने काट के रखा है, लंबे-लंबे लच्छे जैसा, आप इसे छोटा-छोटा भी काट सकते हैं, तेल आवशकता नुसार हम लेंगे, एक छोटा असा गाजर का टुकडा काटा है, चार मैंने काजू, बीच से काटे हुए अधा किया इसे, इसमें देखिए, दो हरिमेज काटी है, और थोड़ा सा अध्रक कद्दुकस किया है, ये थोड़ी सी हमने लिए है मतर, और ये पानी लिया है, पानी हमने सूजी से तीन हुणा लिया है, लेकिन हम इसे डालते वे, आवशकता के हिसाब से उसमें डालेंगे, तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं, उसके लिए एक कड़ी पत्ता जो मैं समगरी मैंने नहीं बताया था, उसे भी आप नोट कर लें, अब दिखिए, मैंने गैस पे पैन रग दिया है, इसमें हम तेल या घी कुछ नहीं डालेंगे, और सूजी डालके इसे ऐसे ही सेखेंगे, भी मिय जब सूजी डाली थी तब ये मेडियम आज पे था, अब मैं थोले से मैंने धीरे कर दिया है, इसे हम सिखेंगे, सूजी अच्छे से सिख जानी चाहिए, पर रंग उसका हलका होना चाहिए, ज्यादा तेज नहीं, सूजी हमारी धीमी आज पे सिख रही है, हम ऐसा करेंगे, इसे पीछे वाले पैन में शिफ्ट कर देंगे, देखिए, और आज एकदम धीमी रखेंगे, और सूजी का ध्यान भी रखेंगे, और यहाँ पे हम एक दूसरा पैन रखेंगे, देखिए, सूजी एकदम धीमी आ इसमें हम उपमा का तड़का बनाएंगे तो देखिए उसके लिए मैं एक चम्मच से थोड़ा जादा हलका सा डालेंगी तेल सूजी में चला रही हूं साथी साथ और वह क्योंकि एकदम मैंने सिम्पे की हुई है अध्यान रखिए साथी साथ उसका देखिए तेल हमारा दरम हो गया है इसमें मैं डालूंगी जो मैंने भरी लिट और अध्रक काटके रखा हुआ है कड़ी पत्ता आधा चम्मच गाली काजू अब लग्स में बाली दि प्यास इसको हाली और अब हम इसमें डालेंगे आलू आप इसमें मुंपरी भी डाल सकते हैं और मुंपरी डालने के लिए आप ऐसा कीजिए उसको तरी पहले निकाल दीजिए नहीं तो जब यह इसके साथ वह सौगी हो जाती है अब मैं इसमें एक चम्मच चोड़ा आधा चम्मच और नमक आगे और इसमें अब मैं जैसे नाप के रखा हुआ है जिस बावल से हमने पूजी नीथी उसका तीन मुड़ा पानी इसमें डालने लिए और इसे मैं ढ़कतूंगी और इधर हम सुजी देखते हैं और इधर हम यह भी देख लिते हैं कि हमारे आलू और गाजर पके हैं कि नहीं मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डाल रही हूँ करीब आधा बावल और इसे पकने देती हूँ और सुजी चलाएं सुजी की आच हमने मद्धम कर ली है और इसको इसमें दो मिनट और सेखते हम बंद कर देंगे देखिए अब हम इसमें नीम्बू निचोड देंगे और मैंने सुजी बंद कर दी है अब हम इसमें सुजी डालेंगे देखिए दीरे-दीरे करके और लगातार चलाते रहेंगे आज मैंने मीडम रखी है बिगनर्स को मैं यह कहना चाहती हूँ कि नमक थोड़ा कम डालें क्योंकि फिर आपकी आप इतनी महरत से कुछ बनाओगे अगर तेज नमक हो गया क्योंकि बाद में नमक एड़ किया जा सकता है आप बनाते समय बीच में चक भी लीजिए और आपको लगे कि हाँ कम है तो आप एड़ कर सकते हैं पर अगर आपने अल्रेडी जादा डाल दिया तो फिर बहुत दिक्कत हो जाती है देखिए उपमा हमारा बन गया है अब मैं इसे बंद कर देती हूं और एक बाउल में निकालके इसे गार्णिश करती हूं तो तयार है हमारा लोगप्रिय नाश्ता उपमा अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू